सुजानगड सूचनावें आपका स्वागत है सुजानगड के मादुलाई शेत्र में गंदे पानी के ब्राव की समस्या के समाधान के लिए नगर परशद के आयूद पसंद कुमार सिनी ने आज मुकानेक्षन किया इस तोरान नगर परशद के सफाई निर्खशक मुनालाल मिना भी उनके साथ मुझूद रहे नसाब मुक्ती मोर्चा के पितराम जड़े ने आयुक्स को बताया कि रेलवे स्टेशन के पास से आने वाले इस गंदे पानी के भराव के समस्या के समाधान के लिए प्रियास होने चाहिए क्योंकि आम रास्ते में पानी फेल जाने से यहां से पस्वों को लेकर खेज जाने वाले किसानों को काफी परिशानियों को सामना करना पड़ रहा है वहीं जोड की भूमे भी गंदा पानी भर जाने से काफी परिशानी हो रही है क्योंकि प्राकृतिक जल्स रोतों में गंदा पानी बरने से उनको भी नुक्सान होना गलत है जैने ने बताया कि मेगा हाईवे सेट किसानों के केतों के और जाने का यह मुख्य रास्ता है जिसे यहां से गुजने वाले रागिरों मादोलाई शेतर की ढानियों में रहने वाले लोगों किसानों पशूँ और वानचालकों को काफी दिखतों का सामना करना पढ़ रहा है आयुक ने किसी खेत के मालिक से खेत में पानी डाले जाने के लिए सहमती बनाने की बात भी कही आयुक ने लोगों को आस्वासन दिया कि जल्दी समस्या का समाधान किया जाएगा और इस समस्या का इस्थाई समाधान सिवरेज के कारिय पूर्ण होने के साथ ही होगा वही इस तोरान गिर्दा लालसान सुबासमंडा मानक मेला सहीत अनेक लोग मुझूद रहे वहालों को यह ढ़नियां यहां आठ दस उनके जो घर परीजन हैं उनके जो आने बहुत प्रेशा नहीं होती है क्या आश्वासन यह बोले कि इस पाणी का निस्तान करेंगे इसका मुख्य निस्तान तो सीवरेज आने से होगा लेकिन सीवरेज से पहले मनलब यह गंदा पाण साब को भी फोन किया आके चले जाते हैं देखें लेकिन कोई पका निस्तान तो यह जब हमारे रास्ता कलीन होगा तब ही मिलेगा गंदा पाणी आता है सबसे ज़्यादा रास्ते में गंदा पाणी फैलता है उसके बाद में जो यह ठंकी बनी हुए है जल्दाई विबाग बक्सी भी प्रेसान होंगे